हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बल आइकन दबाएं बुलेट ट्रेन के विरोध में हजारों किसान हाई कोड पहुँचे कहा मोदी सरकार बिना पूछे ले रही है हमारी जमीन प्रधान मंत्री मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट कहे जाने वाले बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले विवादों में आ गया है मुंबई हमेदावाद के विरोध में करीब 1000 किसान हाई कोट पहुँच चुके हैं इस मामले में भूमी अधिकरहन को लेकर किसानों ने कोट में अपील की है कि इस प्रोजेक्ट के लिए उनकी जमीन का अधिकरहन ना किया जाए दरसल किसानों का कहना है कि केंद्रिक की इस एक कडो 10 लाक रुपे की परियोजना में वो बुरी तरह से प्रभावित हो रहे हैं क्यूंकि बुलिट ट्रेन के लिए प्रयोग में लिये जाने वाले मार्क किसानों की जमीन है जिसका अधिकरहन सरकार कर रही है हाई कोट में दर्च याचिका में कहा गया है मौजूदा भू अधिकरहन जापान इंटरनाशनल ऑपरेशन एजनसी जे आई सी ए के नियमों से अलग है किसानों ने अदालत में कहा जमीन अधिकरहन के लिए उनकी सहमती नहीं ली गई है साथ ही सरका ने इस मामले में उनसे कोई राय नहीं ली और जमीन ले ली गौर तलब हो कि इस से पहले भी किसानों ने कहा था कि ट्रेन के लिए जमीन अधिकरहन और परियावरन प्रभाग पर नीती नहीं है इसलिए काम के नाम पर खाना पुर्ती हो रही है किसानों का आरोप है कि NHSRC ने उनसे जमीन अधिकरहन के लिए जमीन की कीमत को लेकर कभी भी बात नहीं की अधिकारियों ने सीधा कहा कि किसानों को जीला कलेक्टरों से मौवजा मिल जाएगा वही किसानों का कहना है कि उनकी जमीन की कीमत सरकार द्वारा लगाई जा रही कीमत से जादा है